StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों किसी भी सेक्टर में, किसी भी फील्ड के अंदर अक्सर आप देखेंगे जब मोनोपोली होती है, जब सिंगल प्लेयर रहता है, उसकी वजह से आपके पास बार्गेनिंग पावर कम हो जाती है और नुकसान होता है। और यही अगर हम देखें ऑयल सेक्टर के अंदर, जो हम क्रूड ऑयल मंगाते आ रहे थे इतने लंबे समय से, हमारी ज़्यादातर जो निर्भरता है वो आपका मिडिल ईस्ट पर होती थी और इसकी वजह से वो उसका फ़ायदा भी उठाता था, हमें डिक्टेट करने की कोशिश करता था। लेकिन जब से आपने देखा होगा कि रशिया से हम ऑयल मंगाने लगे हैं, अलग-अलग देशों से बात करने लगे हैं, इसकी वजह से जो मिडिल ईस्ट के अंदर कंट्रीज हैं वो थोड़ा नरम हो रहे हैं, वो भारत को डिस्काउंट देने को रेडी हैं। और इसी को और आगे बढ़ाते हुए अब भारत यहां पर ब्राजील के साथ पहली बार एक लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप कर रहा है। भारत की तरफ से जो कंपनी है बीपीसीएल, आपने सुना होगा, देश की सेकेंड लार्जेस्ट ऑयल कंपनी है, वो यहां पर एक एमओयू साइन की है, एक एग्रीमेंट साइन हुआ है ब्राजील की कंपनी Petrobras के साथ। तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, इससे होगा क्या, यहां पर क्या स्टेक है बीपीसीएल का ब्राजील के अंदर, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है दोस्तों, थर्टीएथ ऑफ सितंबर से यूपीएससी का Batch स्टार्ट हो रहा है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाह रहे थे, बहुत लंबे समय से सोच रहे थे, आपके पास अच्छा मौका है, क्योंकि इसके अंदर हम आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करा कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, इसके अंदर आपको 900 plus hours of live teaching मिलता है, नोट्स मिलता है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए, Prelims के लिए कई सारे फीचर्स, और यहां पर एक मेंटरशिप भी दिया जाता है। कोई भी कभी भी प्रॉब्लम है आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं, और ये सब कुछ आपको हमारे वेबसाइट और ऐप पर मिलेगा। आपको वहां पर जाना और कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव, सिर्फ 19,000 में ये पूरा कोर्स आप अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि जब से रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ है उसके बाद से बहुत सारी चीजें जो जियोपॉलिटिक्स के अंदर अगर आप देखोगे उसमें बदलाव देखने को मिल रहा है। अब हुआ क्या है कि यूएस के द्वारा लगातार प्रेशर डाला जा रहा है भारत के ऊपर, वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा प्रेशर डाला जा रहा है कि रशिया के ऊपर हम सैंक्शंस लगा रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप ऑयल मंगा रहे हो। इन सारी चीजों को देखते हुए यहां पर हम अपना जो ऑयल का सोर्स है, जहां से हम क्रूड ऑयल मंगाते हैं, उसको डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। और हमारा अब मेन मकसद है कि जो एलएसी रीजन है, एलएसी का मतलब हुआ लैटिन अमेरिकन कंट्रीज। मैं आपको दिखाता हूं मैप में, ये जो ऊपर आप देखते हो ना, इसके ऊपर यूएसए आता है, ठीक है। तो अमेरिका के नीचे जितने भी देश हैं, चाहे मैक्सिको हो गया, यहाँ पर छोटे-छोटे कंट्रीज हैं, उसके बाद जो पूरा साउथ अमेरिका है, ये पूरा जो रीजन है इसको हम कहते हैं लैटिन अमेरिकन कंट्रीज। तो हमारा फोकस अब इनकी तरफ जा रहा है, स्पेशली वेनेजुएला में भी मैं आपको बता दूं, यहां से भी हम ऑयल मंगाना चाहते हैं। तो वेनेजुएला हो गया, ब्राजील हो गया, इनके साथ बातचीत चल रही थी लंबे समय से, कुछ ना कुछ करने की कोशिश की जा रही थी। फाइनली यहां पर हुआ क्या है कि जो बीपीसीएल है, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इन्होंने ब्राजील की इस कंपनी के साथ एक लॉन्ग टर्म कॉपरेशन, आप ध्यान से समझिएगा, मैं कोई छोटे छोटे एग्रीमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, ये एक लॉन्ग टर्म कॉपरेशन है जिसमें भारत के द्वारा निवेश किया जाएगा। ब्राजील के अंदर जो ऑयल फील्ड्स वगैरह होते हैं वहां पर हमारा निवेश होगा और एक long term purchase agreement sign होगा ताकि रेगुलर बेसिस पर हमें जो ऑयल है वहां से मिलता रहे। इसके अलावा यह भी बताया गया कि एचपीसीएल भी इसी तरह का जो एग्रीमेंट है वो बहुत जल्द कर सकता है ब्राजील के अंदर कंपनीज के साथ, ताकि वहां से और ज्यादा ऑयल हम मंगा सकें। देखिए इसके बारे में मैं आपको और डिटेल से बताऊं, लेकिन उसके पहले आपको बता देता हूं कि यहां पर बात हो रही थी कि भारत की तरफ से जो ऑफिशियल्स हैं उनकी मुलाकात होनी है होनी है। फाइनली आप देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर तक यहां पर भारत के जो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के सेक्रेटरी हैं वो ब्राजील गए और ब्राजील के अंदर टॉप मिनिस्ट्री से वहां पर बातचीत की और दोनों के द्वारा एग्री किया गया कि ज्यादा से ज्यादा एंगेजमेंट होगा दोनों कंपनीज के बीच में। कौन सी कंपनीज? बीपीसीएल और Petrobras के बीच में, Petrobras, ठीक है। तो दोनों के बीच में और ज्यादा एग्रीमेंट होगा। और इसके अलावा यहां पर यह भी बताया गया कि दोनों देश अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर कोऑपरेट कर सकते हैं, जैसे बायो एनर्जी सेक्टर हो गया, बायोफ्यूल हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया ऑयल और गैस सेक्टर के अंदर। इसके अलावा जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उसका भी ट्रेड यहां पर दोनों देश करेंगे, ये सहमति जताई गई। इसके अलावा यह भी बताया गया कि भारत की तरफ से ऑफर दिया गया ब्राजील को कि आप आइए भारत के अंदर जो हमारा ई एंड पी सेक्टर है, ई एंड पी का मतलब है एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन, मतलब कि जो ऑयल फील्ड हो गया, गैस फील्ड हो गया, उसको पहले एक्सप्लोर करना होता है, तो वो वाला जो पूरा सेक्टर होता है उसको ई एंड पी सेक्टर कहते हैं। तो भारत सरकार का यह कहना है कि हमने यहां पर उसको लिबरलाइज कर दिया है कि किस तरीके से एलोकेशन किया जाएगा, कौन उसको ले सकता है बिडिंग के माध्यम से, उसको हमने काफी सरल बना दिया है। तो हमने ब्राजील को न्योता दिया कि आप आइए, भारत में भी आइए और इसको एक्सप्लोर करिए, क्योंकि जरूरत है इस चीज की। भारत में भी हम काफी सारा प्रोडक्शन कर सकते हैं, लेकिन यहां पर अभी भी एक्सप्लोरेशन उतने बड़े मात्रा में नहीं हो रहा है। इसके अलावा यहां पर यह भी बताया गया है कि भारत उन देशों के साथ और ज्यादा एंगेजमेंट करने के लिए तैयार हैं जो कि offshore deep ultra deep water projects में इन्वेस्टमेंट करते हैं। जो और ज्यादा डीप वाटर होता है ना, जैसे आपने केजी बेसिन सुना होगा, ठीक है, मुंबई हाई जो, जो, जो बेसिन है वो आपने सुना होगा। तो ये जो डीप वाटर बेसिन होते हैं ना, उसमें आपको बड़ी इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। और साउथ अमेरिकन, ये जो ब्राजील की ब्राजील है सरकार है, उन्होंने इसको लेकर सहमति जताई है कि हाँ हम इसके बारे में सोचेंगे और डेफिनेटली आवश्यकता पड़ी तो भारत के अंदर भी इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। खैर जो भी होगा वो हम देखेंगे, लेकिन अभी जो हुआ है बीपीसीएल और Petrobras के बीच में, वो हमारे लिए जानना यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए क्या है कि जो बीपीसीएल है ना, अगर आप इस कंपनी का क्रूड ऑयल का इंपोर्ट देखोगे, क्योंकि क्या करती है जो हमारे देश में बीपीसीएल है, आईओसीएल है, जितने भी कंपनीज है वो क्या करते हैं, क्रूड ऑयल को मंगाते हैं। जैसे रिलायंस है, रिलायंस भी क्रूड ऑयल को मंगाता है और फिर इसकी रिफाइनरी होती है, रिफाइनिंग किया जाता है, जामनगर रिफाइनरी आपने सुना होगा। तो रिफाइनरी की मदद से उसको पेट्रोल और डीजल में अलग अलग जो कैटेगरीज होती हैं उसको डिस्टिलेशन प्रोसेस के थ्रू निकाला जाता है। तो यहां पर क्या है कि बीपीसीएल के पास तीन मेन ऑयल रिफाइनरीज आपको देखने को मिलेगी, मुंबई, बीना हो गया मध्य प्रदेश में और केरला में कोची हो गया, जहां पर क्रूड ऑयल आता है और उसकी रिफाइनिंग की जाती है। ठीक है, तो ज्यादातर क्रूड ऑयल कहां से आता है? बीपीसीएल की मैं बात कर रहा हूं सिर्फ, ये आता है इराक से और सऊदी अरब से। तो क्या है कि ये काफी ज्यादा कंसंट्रेटेड है, लेकिन अब बीपीसीएल अपना जो रिलायंस है इराक और सऊदी अरब से कम करना चाहता है, निर्भर अपना निर्भरता जो है उसको डाइवर्सिफाई करना चाहता है, और इसीलिए वो यहां पर ब्राजील से अब क्रूड ऑयल को मंगाएगा। अब क्वेश्चन यह है कि किस तरह से मंगाएगा, क्या कल से ही यहां पर क्रूड ऑयल आना स्टार्ट हो जाएगा? देखो ऐसा नहीं है। बताया यह जा रहा है कि बीपीसीएल की एक सब्सिडरी है जिसका नाम है बीपीआरएल। ध्यान से समझना, अब होता क्या है कि एक हम कहते हैं अपस्ट्रीम और दूसरा होता है डाउनस्ट्रीम। अपस्ट्रीम का मतलब यह हुआ जहां पर ऑयल और गैस का प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, जहां से निकाला जा रहा है ऑयल और गैस को, उसको अपस्ट्रीम सेक्टर कहते हैं। फिर डाउनस्ट्रीम का मतलब होता है कि जहां पर इसकी सप्लाई की जा रही है, कंज्यूमर्स तक जब पहुंचाया जाता है ना, वो पूरा डाउनस्ट्रीम मार्केटिंग में आता है। तो यहां पर क्या है कि बीपीसीएल की एक सब्सिडरी है जो कि अपस्ट्रीम के ऊपर ध्यान देती है, जो एक्सप्लोरेशन करती है, प्रोडक्शन करती है, और इसका नाम है भारत पेट्रो रिसोर्सेज लिमिटेड। तो क्या होगा कि ये जो बीपीआरएल है वो लगभग 1.6 बिलियन डॉलर वो ब्राजील के अंदर एक ऑयल ब्लॉक है वहां पर निवेश करेगी। यहां पर इनफैक्ट मैं आपको अच्छे से दिखाता हूं, ये ब्राजील का अगर आप मैप देखोगे, यहां पर एक शहर दिखेगा आराकुजा काजू, ठीक है, आराकाजू ये शहर दिख रहा है। यहां से लगभग लगभग 107 किलोमीटर यहां पर एक डीप वाटर, डीप जो वाटर जो बेसिन है वो देखने को मिलता है। और यहीं पर एक ब्लॉक है जहां पर कई सारे जो ऑयल हैं, यहां पर बताया जा रहा है कि उसकी प्रोडक्शन हो सकती है, और इसको डेवलप करने के लिए one point six billion dollar, one point six billion dollar ये यहां पर निवेश करेगा बीपीसीएल। और इसको लेकर ऑलरेडी ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई को यूनियन कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया था कि इस वाले ब्लॉक के अंदर, इस ब्लॉक का नाम बेसिकली यहां पर आप देख सकते हो बी एम एस इलेवन, इसको बी एम एस इलेवन कहते हैं, बी एम सील इलेवन, ठीक है। जैसे आपने भारत के अंदर केजी कृष्णा गोदावरी बेसिन होता है ना, अलग-अलग जो ब्लॉक्स होते हैं, वैसे ही वहां पर भी ब्राजील के अंदर ये आपको देखने को मिलता है। और बताया जा रहा है कि लगभग 2026 या 2027 से यहां पर जो प्रोडक्शन है वो स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसको डेवलप करना इसका एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है। ऐसा नहीं है कि बस डिसाइड कर ली और दो महीने के बाद से प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो गया, ऐसा नहीं होता है। तो इस पर्टिकुलर ब्लॉक को फर्दर डेवलप किया जाएगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि बीपीआरएल का इस ब्लॉक में लगभग 40% स्टेक आपको देखने को मिलेगा। मतलब कि ये जो ब्लॉक है ना, बेसिकली मैंने आपको बताया बी एम एस इलेवन, यहां पर 40% हिस्सा किसके पास होगा, ये बीपीसीएल के पास, और लगभग 60% हिस्सा वही जो Petrobras में आपको बता रहा था ब्राजील की कंपनी, वो यहां पर मिलकर, तो जो भी प्रोडक्शन होगा उसका 40% हिस्सेदारी कौन किसके पास होगी, बीपीसीएल के पास होगी। ये शॉर्ट में आप समझिए। एक्चुअली हुआ क्या था कि पहले भी हम यहां पर ब्लॉक को ले रहे थे तो बीपीसीएल जो है वो पहले वीडियोकॉन के साथ पार्टनरशिप कर रहा था 50-50 ज्वाइंट वेंचर में, लेकिन क्या हुआ, वीडियोकॉन यहां पर जो है बैंकरप्ट हो जाता है और इसी की वजह से बाकी का लगभग पूरा जो 40% हिस्सा है वो अकेले बीपीसीएल के पास आ गया और बाकी 60% तो आपका जो Petrobras है उसके पास तो है ही है। खैर जो भी है, आई होप कि आपको इसके माध्यम से समझ में आ गया होगा कि बेसिकली ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसके माध्यम से बीपीसीएल जो है भारत निवेश करेगा ब्राजील के अंदर वहां के ऑयल ब्लॉक में, और उससे जो प्रोडक्शन होगा उसको लंबे समय तक ऑयल हमारा सोर्स करा सकते हैं, वहां से हमारा ऑयल जो है वो आ सकता है भारत की तरफ, और बाकी भी जो ऑयल फील्ड्स वगैरह हैं वहां से भी मंगा सकते हैं, डिपेंड करता है किस तरह का एग्रीमेंट होता है। यहां पर कंक्लूजन क्या निकलता है, देखो अगर हम भारत और ब्राजील के ट्रेड के बारे में बात करें, ये फिफ्थ लार्जेस्ट है ब्राजील के लिए। भारत के साथ जो ट्रेड है वो फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री है भारत ब्राजील के लिए। 2021 में दोनों देश के बीच में जो ट्रेड है वो लगभग 11.5 बिलियन डॉलर के आसपास हुआ था, लेकिन इस साल मैं आपको बता दूं ऑलरेडी अगस्त के महीने तक, मतलब आठ महीने के अंदर अंदर ही 9 बिलियन डॉलर का ट्रेड हो चुका था। मतलब आप कह सकते हो ये जो ट्रेड है इस साल वो 11.5 बिलियन डॉलर से बढ़कर लगभग 13-14 बिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद है। और जाहिर सी बात है ये जो ऑयल सेक्टर के अंदर अब यहां पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, पार्टनरशिप हुई है ब्राजील के साथ, इसकी वजह से और ज्यादा ट्रेड होगा दोनों देशों के बीच में। इसके अलावा बीपीसीएल बताया जाता है कि ये 1.4 लाख करोड़ और भारत के अंदर भी निवेश करने वाला है अगले पांच सालों में। खैर आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको सभी कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम साउथ अमेरिका वगैरह की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो साउथ अमेरिका के अंदर सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है? इन चार ऑप्शन में से इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी अब आप कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके पास अच्छा मौका है। Use this code Ankit live हमारे वेबसाइट और ऐप पर, और ये कोर्स सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में आप अवेल कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।